Hello students, today we are going to start scientific और टेक्निकल नेम्स। Scientific names क्या होते हैं? ये स्टैंडर्डाइज नेम होते हैं जो किसी भी ऑर्गेनिज्म को दिए जाते हैं। और ये नाम कौन देता है? बायोलॉजिस्ट देते हैं। एग्रीड प्रिंसिपल और क्राइटेरिया के बेस पे उनको ये नाम दिए जाते हैं। कुछ स्टैंडर्ड प्रिंसिपल्स हैं, कुछ स्टैंडर्ड रूल्स हैं, उन्हीं के बेस पे ये नाम दिया जाता है। ये क्या होता है? ये पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्टेड होते हैं। तो इसकी वजह से क्या है कि कन्फ्यूज़न नहीं होता, क्योंकि कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो पर्टिकुलर एरिया में अलग नाम से जाना जाता है, दूसरे एरिया में दूसरे नाम से जाना जाएगा, तो उसकी पहचान ख़त्म हो जाती है, कोई बेनिफिट नहीं रहता। और अगर उसी ऑर्गेनिज्म को एक ही नाम से पूरे वर्ल्ड में जाना जाएगा तो ईजी हो जाएगी उसकी स्टडी। ठीक है, this process is called nomenclature. जो ये नाम देने की प्रक्रिया है इसको कहते हैं nomenclature. Nomenclature में जो सबसे मेन है वो है binomial सिस्टम ऑफ nomenclature. सबसे पहले ये किसने दिया था? कार्लस लीनियस ने। लेकिन ये जो आइडिया था binomial nomenclature का, गैस्पार्ड बोहिन ने दिया था इन 1623। ठीक है, उसके बाद आता है कार्लस लीनियस ने 1753 में ये नाम दिया। उन्होंने कहा अपनी बुक में स्पीसीज प्लांटरम में, ये भी इम्पोर्टेंट है, स्पीसीज प्लांटरम में उन्होंने ये नाम दी, इसका प्रिंसिपल दिया कि जो binomial nomenclature है उसमें हर एक नाम दो नामों से बनेगा, दो कंपोनेंट से बनेगा। एक जन उसका जीनस नेम इंडिकेट करेगा और दूसरा स्पीसीज। ठीक है, जैसे आपकी बुक में मैंजीफेरा इंडिका का एग्जाम्पल दिया गया है, इसमें मैंजीफेरा इंडिकेट कर रहा है जेनेरिक नेम और इंडिका स्पीसीज नेम। वैसे तो ये लैटिन वर्ड है, क्योंकि लैटिन जो एक लैंग्वेज है वो डेड लैंग्वेज है, उसको चेंज नहीं कर सकते हम, लेकिन इनको इटैलिक्स में लिखा जाता है। अगर हम अपनी बुक में अगर हम खुद अपने हाथों से लिखते हैं तो इटैलिक्स नहीं लिख पाते, इसलिए इनको अंडरलाइन करते हैं जब हम खुद अपने हाथ से लिखते हैं। अगर हम कंप्यूटर से लिखते हैं या प्रिंट आउट लेते हैं इसका, तो उसे लिखते हुए इसको इटैलिक कर देते हैं, जिसमें टेढ़ा टेढ़ा लिखा जाता है। ठीक है, तो ये प्रोसीजर होता है। लास्ट में कभी-कभी एक, एक और लेटर भी जुड़ा होता है, वो इंडिकेट करता है साइंटिस्ट का नाम। जैसे मैंजीफेरा इंडिका एल है, तो यहाँ पे ये लीनियस को इंडिकेट कर रहा है कि उन्होंने ये नाम दिया था। ठीक है, ये वाइडली एक्सेप्टेड है और फ्रिक्वेंटली यूज़ होता है ये nomenclature. एक और nomenclature भी है जो कि है trinomial system of nomenclature. Trinomial में क्या होता है, इसमें तीन नाम दिए गए हैं। ट्राइनोमियल सिस्टम में तीन नाम दिए जाते हैं। आ, एक सेकेंड, जो थर्ड नेम होता है वो सब स्पीसीज और वेराइटीज़ को इंडिकेट करता है और ट्राइनोमियल सिस्टम लमार्क ने दिया था। ठीक है, जो तीसरा नाम है, बस यही एडिशनल है कि दो नाम के अलावा तीसरा भी होगा, वो स्पीसीज, सब स्पीसीज या वैरायटी को इंडिकेट करता है। जैसे ब्रेसिका ओलेरेसी बोट्राइटिस है, ठीक है, ब्रेसिका ओलेरेसी तक तो ठीक है, स्पीसीज और जीनस को इंडिकेट कर रहा है, बोट्राइटिस क्या है, तो ये वो थर्ड नेम है जो इसकी वैरायटी को इंडिकेट कर रहा है, सब स्पीसीज को इंडिकेट कर रहा है। फिर जो बहुत पहले यूज़ करते थे पॉलिनोमियल सिस्टम, इसमें बहुत सारे लैटिन वर्ड्स होते हैं, ठीक है, ये seventeen I think seventeen fifty से पहले इनको यूज़ किया जाता था और इसमें कैरियोफाइलम, सेक्सालाइटिस, फोलिस, ग्रामिनस, अम्ब्रेलिटिस, कोरिम्बिस, देखिए कितने नाम हैं, कितना याद भी नहीं कर सकता कोई, इतना बड़ा नाम है, तो ये भी इसलिए रिजेक्ट हो गए। इसका मतलब है कि कॉरिल caryophyllum growing on rocks having grass like leaves and umbrella corymb flowers, ये उसके कैरेक्टर इंडिकेट कर रहा है बहुत सारे। But it was also rejected like trinomial system of nomenclature. अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि जो बाइनोमियल सिस्टम है उसमें तीसरा नाम साइंटिस्ट का नाम इंडिकेट कर रहा है, ठीक है, सिर्फ इसमें एक लेटर होगा, जैसे एल है, कुछ और भी हो सकता है। जो साइंटिफिक नेम लिखना आसान होता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से ये आपके लिए हेल्पफुल है। Thank you for watching Life Science Cafe.